नमस्कार बहुत स्वागत है आपका स्रावन माह के कृष्ण पक्ष की एकादसी को कामिका एकादसी कहते हैं और इस बार 13 जुलाई को मनाया जाएगा 12 जुलाई की साम 5 बचकर 69 मिनट से एकादसी तिथी सुरू होगी 13 जुलाई की साम 6 बचकर 24 मिनट पर एकादसी तिथी समाप्थ होगी और आप ब्रत का पारन 14 जुलाई को करेंगे इस ब्रत को रखने से ब्रह्म हत्या तक का पाप नश्ट हो जाता है गुरुबार का दिन भगवान स्री हरी बिष्णु की अराध्ना का दिन है अगर उनकी किप्रा मिल जाए तो ब्यक्ति को जीवन में सभी प्रकार के सुख प्राप्थ होते हैं और जिन पर स्री हरी का हाथ होता है जिनके सर पर ऐसे लोगों को जीवन में कभी कोई तकलीफ आ ही नहीं सकता आज हम आपको गुरुवार के दिन करने वाले छोटे छोटे आसान से परियोग बताएंगे जो आपके जीवन के तमाम परिसानियों से आपको बाहर निकालेगा तो चलिए सुरुवात करते हैं देखिए सबसे पहली बात तो गुरुवार के दिन घर में पोशा नहीं लगाना चाहिए ये तो आपको पता है लेकिन अगर आप बहुत जरूरी है बहुत गंदा है घर अब आपको घर धुलवाना है क्या करेंगे एक चुटकी हल्दी पानी में डाल दीजेगा तो दोस्त कम हो जाता है कम हो जाता है मिटता नहीं है इमर्जंसी हो तब और गुरु वार के दिन जब आप असनान बेगर्या करके पूजा पाट करने की तैयारी करें तब भगवान स्री हरी के पूजा के थाल में हल्दी जरू रख्येगा इस शंक जरूर बजाना चाहिए एक तो माल क् तो इस दिन बहुत सारे चोटे चोटे परियोग होते हैं घर के मुखे दरवाजे पर अगर गुरुवार के दिन जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर छिर्काओ किया जाए तो नकात्मक उर्जा दूर होती है और घर में सकात्मक उर्जा का वास होता है जब आप भगवान सुरी को जल अर्पित करेंगे तो जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर ही अर्पित कीजिएगा अगर आप औव विवाहित हैं और ऐसे आप जल अर्पित करते हैं तो सिग्र विवाह के योग बनते हैं और अगर आप विवाहित हैं तो आपके बैबाही ब्रत रखती हैं तो यह सबसे अच्छा होता है सर्वोत्तम है लेकिन आज हम आपको कुछ खास प्रियोग बताएंगे जोतिस कहता है कि गुरुबार के दिन तुलसी के पेड़ में अगर आप जल अर्पित करते हैं तो जल में दो चार बुंद कच्चा दूद एक चुटकी अ और जब आप ज़ाडू लगाती हैं तो आप एक दो दाने जीरा डाल कर फिर ज़ाडू से बाहर कर बाहर कर दें तो इससे बरकत बढ़ जाती है अगर आप घर से गुरुबार के दिन जरूरी काम से बाहर निकल रहे हैं तो फिर आप पीला रुमाल रखले पास में या फिर फिर हल्दी का थोड़ा सा कलाई में आप हल्दी लगा लें तो आपके कारे बन जाते हैं कारियों में सफलता मिलती है गुरुबार के दिन छोटे छोटे प्रियोग जरूर करें ताकि आपका भागे साथ देने लगें अगर आपका भागे एकदम से साथ नहीं दे रहा तब ओ कुई भी दोनों में से कोईभी मंद्र का जब करने तों बंद किस्मत के रवाजे खोल जाते हैं तो गुरुवार के दिन चुकि तुलसी जी का विशेस महत तो बढ़ जाता है और तुलसी को विश्णू प्रिया भी कहा जाता है अगर भगवान स्री हरी के चर्णों में गुरुवार के दिन से सुरू करके नियमित रूप से दो तुलसी के पत्ते अरफित करें तो आपके जीवन में धन बढ़ता है मान सम्मान प्रेम बढ़ता है अब कई बार होता क्या है बार बार बिभा आप तै तो करने जाते हैं बाच्ची सलती है पर पक्की नहीं होती अगर आप पक्का करने जा रहे हैं और उस दिन गुरुवार है तो आप घर से पीले रंग की मिठाई खाकर निकलिए आपके रिस्ते तै हो जाएंगे अगर गुरुवार के दिन आप एक लाल कपड़े में कौड़ी पांच कौड़ी थोरे से गुलाब की पंखुरी और एक सिक्का चांदी का हो तो अच्छी बात नहीं तो एक रुपया का कौएन ले लीजे मां लक्षमी को एक चुटकी अक्छत के साथ अर्पित कर दें और पोटली बना कर रख लें धन के अस्थान पर बरकत बढ़ जाती है अब एक खास उपया देखिए गुरुबार के दिन चुकि भगवान स्री हरी को पीला रंग पसंद है तो इनको पीले रंग के पुस्प और अगर आप केवड़े का इत्र अर्पित करें तो जीवन में खुजाली आती है वैसे तो आप केवड़े के इत्र नहीं भी अर्पित कर सकते हैं तो कम से कम मा लक्ष्मी को आप गुलाब का इत्र अर्पित करें और जो आपकी उंगली पर लगा रह गया आप उसको अपनी नाभी पर लगा लें आपका भाग्योदे होता है जीवन में खुजियां बरस दी है भगवान स्री हरी को पीला रंग पसंद है इसलिए उन्हें चने की दाल और गुड का भोग लगा जाता है वैसे बेसन का हलवा का भी भोग लगा सकते हैं पीला केला का लगा सकते हैं लेकिर याद रखिएगा इन चीज़ों का भोग लग अगर आप लोगों के बीच नहीं बनती जगड़े लड़ाई होते हैं तो केला खाना गुरुवार के दिन बंद कर दे क्योंकि केले के बिश्की पूजा होती है अगर आप अपने घर के मुखे दरवाजे पर हल्दी या फिर कुमकुम से स्वस्तिक का निसान गुरुवार क के दिन बना देते हैं तो घर में नकातमक उड़ जा भी नहीं आती और आपके जीवन की मुखे ने भी समाप्त हो जाती है यह जो हल्दी का स्वस्तिक आप बनाएंगे घर के मुखे दरवाजे के बाहर की तरफ से बनाईएगा ताकि यह स्वस्तिक आपके जीवन में आ रह में खुजियां आती हैं किसी का टोना टोटका किया कराया नहीं असर करता और पोछे के पानी में अगर पोछा लगाना जरूरी हो तो एक बाद फिर से रिपीट करें हल्दी जरूर डाल दीजेगा अगर आपका गुरू गरबड है पेट की समस्या है मोटापे की समस्या है तब हल्दी और चना डाल का दान आप पास के मंदिर में कर दें तो ऐसा करने से आपका गुरू जो गरबड फॉल दे रहा है वो ठीक हो जाता है नहाने के पानी में अगर एक चुटकी हल्दी डाल कर आप अपने घर के छोटे बच्चों को नहलाएं या जो कुमारे कन्याएं हैं वो लोग नहाएं तो उनका सिगर विबा का योग बनता है और नजर दोस उतर जाता है नहीं लगता यानि वो लोग स्वस्थ और मस्त रहते हैं और भाग्योदे भी होता है कोई भी व्यक्ती नहाने के पानी में गुरुवार के दिन एक चुटकी हल्दी डाल कर नहा सकता है भागी को मजबूत करता है गुरु बहतर होता है और जब गुरु बहतर हो जाए तो धन, संतान, मा सम्मान, सुख बढ़ जाता है साथ तरह का वरदान देते हैं देव गुरु अब गुरुवार के दिन अगर आपका गुरु गरह कमजोर है बिटिया की साधी नहीं हो पा रही तब मुंतर की चीजें होती है तब आप दाहिने हाथ में केले की पेड़ की जर बांध ले पीले धागे में बांध कर धारन कर सकते हैं और तुक् weaknesses कRNA के दिन कुछ खास परियोग किये जाते हैं जो जीवन की मुश्किलों से आपको बाहर निकालता है एक खास बाते देखिये आपके घर में तुल्सी का पौधा है तुल्सी के पौधे की मिठी में ही दुरुवा घास आप संबभवो तो लगा दे अगर पहले से है तो अच्छी बात क्योंकि दुरुवा घास आपका भागे के बंद किसमत के दरवाजे को कोलता है और अगर आपके पेर महापर है दुरुवा घास तो ये दुरुवा घास आप नियमीत रूप से गनेज जी को और पीत करें आपका राहू भी बेहतर होगा जीवन के कस्ट कम होंगे तो हल्दी के बिसेश प्रयोग होते हैं अगर बुरे सपने आते हैं तो तक्ये के नीचे गुरुवार के दिन हल्दी रख दें और उसी पे सोएं वैसे गुरुवार के दिन बिसे पुष्प की पंखुरी पीले पुष्प की संभव वो तो डाल दीजेगा और अगले दिन पानी को पौधे में डाल देना है वैसे तो ये क्रिया रोज करना है लेकिन अगर दिन के अनुसार आप रंग के पुष्प डाल के रखे पानी या प्लेन वाटर भी रख सकते हैं तो नकारतमक चीजों को भी सोकता है और आपके जीवन में आकस्मिक जो बाधाएं हैं दुरगटनाएं हैं वो सभी चीजें समाप्त हो जाती है तो हल्दी के वैसे तो बहुत सारे प्रियोग हैं लेकिन कुछ खास प्रियोग हर गुरुवार किया जाए तो हर मुस्किलों स नजर नहीं लगेगी बच्चे स्वस्त और मस्त रहेंगे बहुत सिंपल है लेकिन अगर लड़किया हल्दी का उप्टन लगाती है कच्ची हल्दी का घिसकर तो उनके चेहरे पर गलो भी आता है और उनका गुरु बेतर होता है सिग्र विभा के योग बनते हैं यदि आप घर से किसी सुब काम के लिए निकल रहे हैं तो हल्दी को गनपती जी को तिलक लगाएं और फिर अपने माथे पर लगाएं और फिर घर से निकले निर्भगन रूप से आपके सभी कारे पूरे हो जाएंगे गुरुबार के दिन जब आप पूजा करते हैं तो पूजा करने के समय दीपक जलाते होंगे अब इस दीपक में अगर आप एक चावल का दाना हल्दी से कलर करके उस दीपक की बाती के साथ रख देते हैं और फिर दीपक जलाते हैं तो जीवन की बहुत सारी मुश्कले जल देना है आप मिट्टी में साइड में प्रियोग कर सकते हैं हम आप से विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्काइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हरहर महादेव चरू लिखें धन्यवाद